श्रावण मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को Putrada ekadashi कहते हैं। इस व्रत का वर्णन पद्म पुराण में किया गया है। इस व्रत को करने से संतान सुख की प्राप्ति होती है। इस व्रत में भगवान नारायण के बाल रूप का पूजन किया जाता है। इस व्रत के करने से मनुष्य संतान सुख के साथ अन्य सुखों को भोग कर सर्वलोक की प्राप्ति करता है। इस व्रत के करने से भगवान नारायण संतान की सभी कष्टों से रक्षा करते हैं। जो भी मनुष्य इस व्रत को करते हैं उन्हें संतान के साथ ऐश्वर्य और लक्ष्मी की भी प्राप्ति होती है। श्रावण Putrada ekadashi vrat की विधि। दशमी तिथि को सात्विक भोजन ग्रहण करें, ब्रह्मचर्य का पालन करें। एकादशी के दिन प्रातःकाल उठकर नित्य क्रम कर स्नान कर लें, स्वच्छ वस्त्र धारण करें, पूजा गृह को शुद्ध कर लें, आसन पर बैठ जाएं। अब हाथ में जल लेकर श्रावण Putrada vrat का संकल्प करें। देवदेवेश्वर भगवान विष्णु जी का पूजन करें। श्रावण Putrada ekadashi vrat की कथा सुने और सुनाएं। आरती करें, उपस्थित लोगों में प्रसाद वितरित करें। रात्रि में जागरण करें। द्वादशी के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान करें। श्री विष्णु भगवान जी की पूजा करें। ब्राह्मणों को भोजन कराएं। उसके उपरांत स्वभोजन ग्रहण करें।